Hello guys, welcome to my YouTube channel. तो आज हम बात करेंगे what we need to make a YouTube channel grow. एक youtube Channel को ग्रो करने के लिए हमें क्या-क्या टिप्स चाहिए या क्या-क्या चीज़ें होनी चाहिए जो हमें करनी पड़ती हैं एक youtube Channel को ग्रो करने के लिए। तो आइए शुरू करते हैं। सबसे पहला पॉइंट है build your videos around a single keyword और टॉपिक। जो हमारी वीडियोस हैं जो हम youtube Channel पे बनाते हैं वो एक सिंगल टॉपिक पे होनी चाहिए। हमें ट्राई करना चाहिए कि जिस चीज़ पे हमने शुरुआत की है हम उसी टॉपिक पे या उसी कीवर्ड पे अपना youtube Channel Grow करें। ये सबसे मेन पॉइंट होता है एक youtube Channel को ग्रो करने के लिए। नेक्स्ट पॉइंट है create and distribute great content. मतलब हमें बहुत ज़्यादा अच्छा कंटेंट बनाने की कोशिश करनी चाहिए ताकि वो viewers को पसंद आए और वो हमारा चैनल देखना पसंद करें। हमें कोई ऐसे वैसे कुछ भी कंटेंट नहीं बनाना चाहिए। जिस जो टॉपिक हमें उठाते हैं वो काफ़ी अच्छा होना चाहिए और ऐसा होना चाहिए जिससे वो चैनल अपीलिंग लगे कि हाँ, हाँ कि ये viewers देखेंगे। नेक्स्ट है encourage engage with audience. Audience के साथ एंगेज करो कि हाँ जो ये हमारी ऑडियंस है और हमें इनके साथ हमेशा कनेक्ट करके रहना है। उनके एनकरेज करो कमेंट्स को और उनके साथ डिस्कशन करो कि हाँ ये चीज़ सही है या गलत है, या आपको क्या पसंद आ रहा है या क्या पसंद नहीं आ रहा है। हमें हमेशा उनके कमेंट्स देखने चाहिए, उनको रिप्लाई करना चाहिए। अगर आप ये ट्रिक नहीं अप्लाई कर रहे हो तो आप एक बहुत अच्छी चीज़ को मिस कर रहे हो जो कि आपके youtube Channel को बहुत अच्छे से ग्रो कर सकती है, क्योंकि सब्सक्राइबर से और viewers से ही हमारा चैनल ग्रो होता है। नेक्स्ट है don't always wait for audience to take the initiative. मतलब हमेशा ये वेट मत करो कि जो ऑडियंस है वो ही फर्स्ट इनिशिएटिव लेगी, वही हमसे कनेक्ट करेगी। हमें भी ऐसे इनिशिएटिव लेने चाहिए कि हम ऑडियंस से कनेक्ट कर पाएँ और वो हमारी तरफ उस चीज़ से ज़्यादा अट्रैक्ट हो पाएँ। जब, जब हम सामने वाले से पहले इनिशिएटिव लेके बात करेंगे तो उसे लगेगा कि हाँ ये चीज़ अच्छी है और वो इस चीज़ की तरफ ज़्यादा अट्रैक्ट होगा। ओके, सो प्लीज़ इनिशिएट। अगला पॉइंट है एक youtube Channel को ग्रो करने के लिए गेट ब्रांडेड। मतलब अपना एक ब्रांड बनाओ, ऐसा कंटेंट डालो कि वो एक अलग ही इम्पैक्ट डाले सामने वाले इंसान पर। इतना अच्छा और इतना बढ़िया कंटेंट होना चाहिए कि वो अपने आप में ही एक अलग चीज़ लगे। फिर है Promote your YouTube channel. अपने youtube Channel को प्रमोट, जब आपका कंटेंट काफ़ी अच्छा हो जाए, अब आपको लगे कि व्यूज़ नहीं आ रहे हैं पर कंटेंट काफ़ी अच्छा है, तो हमें क्या करना चाहिए, हमारे youtube Channel को प्रमोट करना चाहिए। उसके काफ़ी तरीके होते हैं, किसी और youtube प्लेटफॉर्म पे जाके आप उसे प्रमोट कर सकते हो, ऐड डलवा सकते हो या कुछ भी कर सकते हो। उससे हमें काफ़ी ग्रोथ होती है हमारे youtube Channel की। Show up and stand out, ये भी एक बहुत मेन पॉइंट है एक youtube Channel को ग्रो करने के लिए, क्योंकि जब हम अपना फेस सामने वाले इंसान को दिखाते हैं और फिर उनसे बात करते हैं तो इस चीज़ से सामने वाले इंसान पर काफ़ी अच्छा इम्पैक्ट पड़ता है और वो हमसे ज़्यादा अच्छे से कनेक्ट कर पाता है। मेरे ऊपर भी ये चीज़ लागू होती है, बट मैं राइटिंग की वीडियोस बनाती हूँ तो मैं उसमें फेस कैसे रिवील करूँ। हालांकि मैं थंबनेल पे अपना फेस डाल दूँगी, मुझे उसमें कोई दिक्कत नहीं है, पर ये नहीं कर सकती मैं इसमें कि राइटिंग में लिखते लिखते ही वो काम करने लग जाऊँ। So show up and stand out, show your face, your audience can connect more easily. मतलब आपकी ऑडियंस बहुत अच्छे से ईजिली आपके साथ कनेक्ट कर पाएगी जब आप अपना फेस शो करोगे, तो वो इससे आपका youtube Channel काफ़ी अच्छा ग्रो होगा। अगला है पोस्ट ग्रेट थंबनेल्स। थंबनेल्स क्या होते हैं, जो हमें स्क्रीन पर दिखाई देते हैं। थंबनेल्स बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट पार्ट होता है एक youtube Channel का, एक वीडियो का। अगर आप बहुत अच्छा थंबनेल डालोगे जो कि बहुत ज़्यादा अट्रैक्टिव, अपीलिंग होगा, जो व्यूअर को या सब्सक्राइबर को या ऑडियंस को क्या मजबूर कर दे वो वीडियो खोलने के लिए, हमें ऐसे थंबनेल डालने चाहिए, क्योंकि ये एक वीडियो का बहुत ज़्यादा अट्रैक्टिव पार्ट होता है। ये एक बहुत छोटी चीज़ लगती है, but a thumbnail can be a great impact. एक थंबनेल का बहुत अच्छा इम्पैक्ट हो सकता है सामने वाले पर, और उसकी वजह से हमारा youtube Channel बहुत अच्छे से ग्रो कर सकता है। अगला पॉइंट है push for subscription. Push for subscription. जब हम एक youtube Channel बना लेते हैं, हम उस पर कंटेंट डालने लग जाते हैं, तो हमें ऐसा लगता है कि हमारे सब्सक्राइबर्स क्यों नहीं बढ़ रहे, पर वो बढ़ने में हमें बहुत ज़्यादा टाइम लगता है। पर हमें हर अपनी हर एक वीडियो के अंदर ये करना, viewers को कहते रहना चाहिए कि प्लीज़ सब्सक्राइब करें मेरे youtube Channel, ताकि उन्हें ऐसा लगे कि हाँ, जो चीज़ हम देख रहे हैं उसे अगर उन्हें वो कंटेंट पसंद आ रहा है और वो उसको दोबारा देखना चाहेंगे तो उन्हें उस चैनल को सब्सक्राइब करना होगा ताकि वो कंटेंट उन्हें दोबारा दिखाई दे सके। इसलिए हमें हमेशा अपील करती रहनी चाहिए कि हाँ, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करो। अगला है Increase your uploading frequency. एक youtube Channel बनाने के बाद ऐसा नहीं होगा कि हम सिर्फ दो या तीन वीडियो डाल दें और हम वेट करें कि हाँ अब हमारे व्यूज़ बढ़ जाएंगे, अब हमारे सब्सक्राइबर बढ़ जाएंगे। नहीं, ये पॉसिबल नहीं है। हमें हमारी जो इंक्रीज़ करनी होगी अपलोडिंग फ्रीक्वेंसी, मतलब हम जो वीडियोस डाल रहे हैं वो उसका हमें अच्छे से फ्रीक्वेंसी को बढ़ाना होगा कि हमें कंटिन्यूटी रखनी होगी हमारे youtube Channel पर कि हाँ हम वीडियोस को कंटिन्यू डाल सकें और सामने वाले viewers जो देख रहे हैं, जो हमसे कनेक्ट कर रहे हैं, वो हमारी वीडियोस को कंटिन्यूटी से देख पाए ताकि हमारा चैनल Grow हो पाए। सो, आज की वीडियो में बस इतना ही। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी है और आप ऐसी वीडियो और देखना चाहते हैं तो प्लीज़ कमेंट करके बताएं और मेरा youtube Channel सब्सक्राइब करें for more videos. Thank you for watching this video. Please like, share and subscribe my YouTube channel for more videos. So become a social video expert and grow your YouTube channel with these tips. मैं जितना एनालाइज कर पाई हूँ उस हिसाब से मैंने आपको टिप्स बता दी हैं youtube Channel Grow करने के लिए।